Hello friends, good afternoon. आप सभी को आप ही के अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम लोग यहाँ पे विप्रो लिमिटेड को एक लॉन्ग ट्रेड कर रहे हैं और उसका जो पोजीशन है दोस्तों, वो पोजीशन हम लोगों ने यहाँ पे क्रिएट कर लिया है। आपको एक अप एरो दिखेगा और हम लोग फाइव सेवेंटी सिक्स से अपना पोजीशन को बना लिए हैं। दोस्तों, मैं अभी आपको डेट एंड टाइम एक बार दिखा देता हूँ। आज डेट है एट्थ मार्च 2022 और टाइम हो रहा है बारह बज के छियालीस मिनट के आसपास। फ्रेंड्स, आज हम लोग जिस तरीके से इस ट्रेड को एग्जीक्यूट कर रहे हैं उसका नाम है लॉन्ग टर्म पुल बैक। तो इस लॉन्ग टर्म पुल बैक जो मेथड है, इस मेथड के जरिए हम लोगों ने यहाँ पे अपना पोजीशन बनाया है 576 में और इसका एसएल जो हम लोगों ने प्लेस किया है वो 571.90 में प्लेस किया है। और उसके साथ साथ दोस्तों, हम लोगों का यहाँ पे जो टारगेट ऑर्डर लगा हुआ है वो टारगेट ऑर्डर 584 पे अभी के लिए लगा हुआ है। हालांकि मार्केट जो है नेगेटिव है, यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं निफ्टी फिफ्टी अभी भी नेगेटिव में चल रहा है, लेकिन फिर भी हम लोग पॉजिटिव में यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं, बाई साइड ट्रेड कर रहे हैं और उसका पूरा का पूरा प्राइस एक्शन मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से समझाने वाला हूँ। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि इस वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है।
आगे बढ़ने से पहले कृपया इस डिस्क्लेमर को पढ़ लीजिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है।
Welcome back to the video friends. तो पहले हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे पोजीशन मैंने जो लिया है वो तो मैंने आपको दिखा दिया है। तो प्राइस एक्शन को समझने के लिए पहले हम लोग को निफ्टी का जो गतिविधि है, निफ्टी का जो डायरेक्शन है, उसको समझना बहुत जरूरी है। तो चलिए हम लोग जाते हैं एक बार निफ्टी के चार्ट में। तो दोस्तों, यहाँ पे हम लोग निफ्टी के टेक्निकल चार्ट में आ गए हैं, जहाँ पे निफ्टी के पांच मिनट का चार्ट हम लोगों ने लिया है। और कल रात का जो मेरा एनालिसिस था, मैं जो हर रात पोस्ट करता हूँ मार्केट एनालिसिस, उसमें अगर आपने देखा होगा तो मैंने बोला था कि दोस्तों, अगर इस बीच में ये जो आपका रीजियन है, इस रीजियन के बीच में मतलब लो के ऊपर और क्लोजिंग के नीचे कल का अगर निफ्टी ओपन होता है और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा ग्रीन कैंडल बनता है तो मार्केट बहुत ज्यादा रेंज बाउंड हो सकता है। तो दोस्तों, सुबह हम लोगों ने क्या देखा, प्राइस ऊपर गया और उसके बाद नीचे आ गया। अभी आके कहाँ पे ये रुका हुआ दोस्तों, कल का जो लो है, निफ्टी का कल का जो लो है, वहां पे आके ये रुका हुआ है। तो अगर मार्केट रेंज बाउंड है तो हम लोग क्या सोचेंगे दोस्तों, ये लो के तरफ जैसे ही गया है यहाँ पे बाइंग आ जाएगा और प्राइस थोड़ा ऊपर जाने का कोशिश करेगा। तो फ्रेंड्स, रेंज बाउंड का मतलब यही होता है, अगर प्राइस ऊपर जाता है तो प्राइस को नीचे धकेल दिया जाता है, प्राइस नीचे जाता है तो प्राइस को ऊपर धकेल दिया जाता है। तो फ्रेंड्स, ओपनिंग बेसिस पे हम लोगों का जो हाइपोथेसिस था वो था कि आज रेंज बाउंड मार्केट होने वाला है। तो नीचे से जैसे ही लो को हिट किया, हम लोगों ने यहाँ पे बाइंग करने का सोच लिया है। और दोस्तों, इसके साथ साथ मैं आपको एक बार निफ्टी आईटी का जो सेक्टर है वो भी एक बार दिखा देता हूँ।
अभी दोस्तों हम लोग आ गए हैं यहाँ पे निफ्टी आईटी के चार्ट में। अभी निफ्टी आईटी में जैसे आप देख रहे हो कल का हाई जो है ये पहला ही पांच मिनट में यहाँ पे ब्रेकआउट हो गया और प्राइस सीधा सीधा एक 45 डिग्री के एंगल बना के ऊपर जा रहा है, मतलब ये सेक्टर जो है ऊपर जा रहा है। तो दोस्तों मैं, हम लोगों ने क्या देखा, मोटा मोटा चीज हम लोगों के समझ में ये आया कि निफ्टी 50 जो है वो अभी एक सपोर्ट में है जहां से वो घूम सकता है। निफ्टी आईटी ऑलरेडी ऊपर जाते हुए हम लोगों को दिख रहा है। तो इसीलिए दोस्तों निफ्टी आईटी का ऐसा एक स्टॉक में हम लोगों को ट्रेड करना है जो स्टॉक भी मुझे ऊपर जाते हुए दिख रहा है 45 डिग्री एंगल पे। तो वैसा स्टॉक मुझे कहाँ पे मिला दोस्तों, ये विप्रो में मुझे वैसा स्टॉक यहाँ पे मिल गया। और विप्रो में मैं छोटा करके चार्ट अगर आपको दिखाऊं दोस्तों तो यहाँ पे आपको दिखेगा ये जो ब्लू लाइन है जहां पे हम लोगों ने पोजीशन क्रिएट किया है 576, ये लाइन बहुत दिन से बहुत ज्यादा रेजिस्टेंस के हिसाब से काम कर रहा था। पहले एक बार जाके टकराया, नीचे आया, बाद में ऊपर जाया, नीचे क्लोज कर दिया, कल भी ऊपर ब्रेक करने का कोशिश किया, नीचे आके क्लोज कर दिया। लेकिन दोस्तों आज एक बहुत अच्छा चीज इसमें हुआ है जिसके लिए आज हम लोग इसको ऊपर की तरफ ट्रेड ले रहे हैं। वो क्या है, आज का जो पहला कैंडल है दोस्तों, ये पहला कैंडल का वॉल्यूम अगर देखेंगे तो एवरेज से दो गुना ज्यादा है। इसका मतलब दोस्तों ये आज के दिन में इसमें वॉल्यूम जो है अच्छा खासा आ सकता है, बाइंग सेलिंग अच्छा खासा हो सकता है। इसके साथ साथ आज का जो कैंडल है वो भी open equal to low candle है। इसका मतलब नीचे जो है बहुत ज्यादा बायर यहाँ पे बैठा हुआ है प्राइस को ऊपर लेके जाने के लिए। तो फ्रेंड्स इसी के चलते हुए ये जो पूरा का पूरा प्राइस एक्शन मैंने आपको समझाया कि निफ्टी को मैंने घूमता हुआ देखा, निफ्टी आईटी को मैंने देखा कि ये ऊपर जा रहा है, और उसके अंदर भी विप्रो ऐसा एक स्टॉक है जो ओपन इक्वल टू लो है, जिसका first candle open equal to low candle का जो वॉल्यूम है वो एवरेज वॉल्यूम से दुगना है, और उसके साथ साथ ये एक मेजर रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करके निकला है। तो फ्रेंड्स इसी के चलते हुए हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया है, 576 जो मेजर रेजिस्टेंस था वही पॉइंट से हम लोगों ने यहाँ पे अपना बाइंग को इनिशिएट किया है। और इसके साथ साथ हम लोग स्टॉप लॉस जो रखे हैं वो आज का जो पहला कैंडल है उसके नीचे हम लोगों ने यहाँ पे स्टॉप लॉस रख दिए हैं। तो फ्रेंड्स ये जो था पूरा का पूरा मेथड मैंने आपको समझा दिया कि कैसे इस ट्रेड को एग्जीक्यूट किया गया है। अभी हम लोग पूरा ट्रेड को ऑब्जर्व करेंगे और देखेंगे कि यहाँ पे प्रॉफिट होता है या लॉस होता है। जो भी होगा मैं उसको पोस्ट कर दूंगा आप लोगों के लर्निंग के लिए। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि वीडियो का अंत तक देखेंगे तो आपको सब कुछ जो है क्लियर हो जाएगा कि कैसे बहुत ही आसानी से कोई स्टॉक में ट्रेड किया जा सकता है अगर आप मार्केट को ठीक से समझे और मार्केट का जो चाल है उसको ठीक तरह से आप समझ पाए। तो friends let's wait and watch, देखते हैं क्या होता है।
Welcome back friends, Wipro का जो ट्रेड हम लोग का चल रहा था लॉन्ग साइड में, उसका सेकेंड पार्ट में आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों यहाँ पे जैसे आप लोग देख पा रहे हो, विप्रो का जो टारगेट था 584, वो टारगेट दोस्तों यहाँ पे मीट हो चुका है। और जो टारगेट हम लोगों ने यहाँ पे बुक किया है बहुत ही अच्छा, मतलब आप देख पा रहे हो यहाँ पे वही डाउन एरो है, तो टारगेट जो है पूरा का पूरा क्वांटिटी हम लोगों ने यहाँ पे बुक कर लिया है। और दोस्तों ये ऐसा नहीं है कि मैंने बहुत सारा ट्रेड लिया और उसी के अंदर जो प्रॉफिटेबल हो रहा है यहाँ पे मैं आपको दे रहा हूँ, ऐसा नहीं है दोस्तों। मैं आपको मेरा Telegram चैनल दिखा देता हूँ। दोस्तों ये मेरा Telegram चैनल है जहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे देखिए मैंने विप्रो का जो दिया था सुबह सुबह दे दिया था, Wipro bulls are giving huge pressure at seven eight five seventy six. और आप मेरा पोजीशन अगर देखेंगे तो मैंने कौन सा पोजीशन से शुरू किया था, मैंने अपना पोजीशन लिया था five seventy six point zero five पे, और मैंने यहाँ पे प्रोबेबल टारगेट भी दे दिया था 584, और मैंने बुक कहाँ किया, 584 पे किया है। सेफ ट्रेडर्स के लिए मैंने यहाँ पे एग्जिट दे दिया था 580 पे। अभी मैं काम करूंगा यहाँ पे जो टारगेट अचीव हुआ है वो भी आपके सामने ही मैं यहाँ पे पोस्ट करूंगा। विप्रो 584 टारगेट अचीव्ड। तो दोस्तों बहुत अच्छा ट्रेड हुआ आज, जो टारगेट था वो पूरा का पूरा यहाँ पे अचीव हुआ। अभी दोस्तों मैं आपको और एक चीज बोलना चाहता हूँ कि अगर आपको लाइव मार्केट में ऐसे ही गाइडेंस चाहिए तो आप मेरा ये Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे मैं अपना ट्रेड यहाँ पे शेयर करता हूँ। हाँ, हालांकि जो बाकी यूट्यूबर्स है उसके तरह मैं दिन में 10-12 ट्रेड नहीं करता, मैं दिन में एक या दो ट्रेड करता हूँ जिसको मैं यहाँ पे इस चैनल के माध्यम से शेयर करता हूँ। आज दोस्तों दो स्टॉक मेरे लिस्ट में था, एक विप्रो और एक बैंक ऑफ बड़ौदा, आप यहाँ पे देख पा रहे हो, जिसमें विप्रो में मुझे ट्रेड मिला, वो ट्रेड मैंने यहाँ पे दिया है। और, और एक चीज दोस्तों, ये जो सेबी का गाइडलाइन है उसको देखते हुए मैं यहाँ पे बाइंग सेलिंग डायरेक्ट नहीं लिखता हूँ, तो मैं यहाँ पे बुल्स और बियर्स करके लिख देता हूँ और उसके साथ साथ टारगेट भी यहाँ पे दे देता हूँ। तो आपको अगर इसका लाभ उठाना है, लाइव मार्केट में मेरे साथ भी ट्रेड करना है, मैं जो ट्रेड करता हूँ उसको भी देखना है, तो इस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं फिर से यहाँ पे चार्ट में वापस आ गया हूँ विप्रो का, और देखिए कितना अच्छा हम लोग जो लेवल यहाँ पे टारगेट बुकिंग के लिए रखा उसी लेवल पे रिजेक्ट होके दोस्तों प्राइस जो है वो नीचे आ रहा है। और यहाँ पे जो ट्रेड हम लोगों ने किया, जैसे मैंने बोला कौन सा मेथड पे किया, हम लोग यहाँ पे long term pull back method को यूज करके इस ट्रेड को हम लोगों ने यहाँ पे किया है। और लॉन्ग टर्म पुल बैक दोस्तों एक बहुत ही अच्छा मेथड है, जहां पे बहुत टाइम के मतलब जो एक्यूरेट पॉइंट होता है, जो आपका यहाँ पे पोजीशन बिल्डिंग का पॉइंट होगा वो पहले से डिफाइंड रहता है, कौन सा लेवल पे आपको पोजीशन बिल्डअप करना है, क्या देखना है, सब कुछ एकदम डिफाइंड होता है। और उस डिफाइंड लेवल से ही हम लोगों ने यहाँ पे ट्रेड लिया और 584 में हम लोगों का जो प्रॉफिट है उसको बुक किया है। दोस्तों ज्यादा तो यहाँ पे रिस्क टू रिवार्ड नहीं मिला, यहाँ पे वन इस टू टू का ही रिस्क टू रिवार्ड मिला है, लेकिन जो भी हो, ब-, जो अकाउंट है वो दोस्तों बढ़ना चाहिए, वो घटना नहीं चाहिए, लॉस नहीं होना चाहिए। यहाँ पे जो है प्रॉफिट पे ही हम लोग निकले हैं और प्रॉफिट करके ही हम लोगों को निकलना चाहिए, चाहे दिन में हम लोग एक ट्रेड करें, दो ट्रेड करें, लेकिन ट्रेड में प्रॉफिट होना जरूरी है।
तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है और इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को एनेबल करें ताकि मेरा आने वाला हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो फ्रेंड्स आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, हम लोग फिर मिलेंगे और एक नया एजुकेशनल वीडियो के साथ।